नमस्कार, मैं advocate vikas yadav एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टारगेट AIBE 19, जो आपका एग्जाम अभी होने की संभावना है 22 दिसंबर 2024 24। अभी तो फिलहाल आपका यही जो डेट है यही है, चेंज हो जाएगी तो देखते हैं क्या होता है, लेकिन अभी मुझे लग रहा है कि अब मुश्किल ही चेंज होगा, क्योंकि एग्जामिनेशन फॉर्म आपके अब शायद अप्लाई करने भी उनकी डेट ख़त्म ही हो गई है। ठीक है, कुछ बच्चे कह रहे हैं अब विंडो की डेट भी ख़त्म ही होगी, वैसे आज शायद लास्ट डेट है 22 दिसंबर। तो मास्टर स्ट्रोक बैच जो crash course हम और डिफरेंट कोर्सेज में चलाते हैं लास्ट के मंथ में, जो आपको सारा रिवीजन आप कह सकते हो, एक ब्रश अप लेना, पूरा नट शेल में फटाफट चीज़ें को देख लेना एक बार, ताकि चीज़ें आपको फिर से रिमाइंड आ जाएं, एग्जाम में आपको ज़्यादा परेशानी ना हो। उसी के रिगार्डिंग छोटी सी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में। लाइव ऑनलाइन क्लासेस रहेंगी आपकी। It's time to play the master stroke. Favourite stroke होता है मास्टर स्ट्रोक की सिचुएशन को देख के आपको अब अपना गियर चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, और अभी आपको मेहनत करनी ही चाहिए क्योंकि अब टाइम आ ही गया और एग्जाम की फीस जैसे काफ़ी है, तो मैं नहीं चाहता किसी बच्चे का एग्जाम रुके। तो अगर कोर्स के बारे में थोड़े फीचर्स की बात करें, मास्टर स्ट्रोक बैच फीचर्स की क्या फीचर्स हो सकते हैं, थोड़ा सा एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। ये बैच सबसे पहले तो दोनों मीडियम में आपको मिलेगा, इंग्लिश प्लस हिंदी लैंग्वेज में। अब से मैं जितने भी कोर्सेज हैं अपने दोनों लैंग्वेज में प्रीफर कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे भी हिंदी सीखने को मिलती है, है ना। तो दोनों लैंग्वेजेस में टर्मिनोलॉजी, लीगल टर्मिनोलॉजी पता लगती है, तो उससे नॉलेज काफ़ी इंप्रूव होती है, आपको भी आना चाहिए। सबसे पहले हम देखो इजी सब्जेक्ट्स, इजी टॉपिक्स को कवर करेंगे, क्योंकि ये एग्ज़ाम आपका मेरिट बेस्ड एग्ज़ाम नहीं है। ठीक है, सिंपल सा आपको 45 marks if you are belong from general OBC and 40 marks SC ST PWD। तो हमें पता है कि भाई 100 क्वेश्चंस आने हैं हमारे, और ये हमारा सिलेबस है 19 जो सब्जेक्ट्स टॉपिक्स दे रखे हैं आपके, और पर्टिकुलर हर सब्जेक्ट के आगे बता भी रखा है 10 question, 8 question, 5 question, 2 question, 3 question, 4 question. तो उसके अकॉर्डिंग प्रायोरिटी ऑर्डर एक सेट किया जाएगा कि भाई पहले हम इसे करेंगे, क्योंकि हमारा काम ये नहीं है कि हमें 100% लेके आने, 90% लेके आने, 80% लेके आने। हमारा काम ये है कि हमारा कैसे ना कैसे बड़े ही ईजिली तरीके से पासिंग मार्क्स हैं वो हम बस स्कोर कर लें। ठीक है, तो ये पूरा कोर्स इसी चीज़ पे ज़्यादा फोकस करेगा। हालांकि अगर आप देखोगे आपको कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी पढ़ना होता है तो वो बैच मेरा आराम से 8-9 वीक तक चलता है, दो पौने दो महीने, दो सवा दो महीने आप कह सकते हो। अब आपके पास इतना टाइम है नहीं, लास्ट के आप कह सकते हो 4 weeks we have. Today is your 22 of November and just exactly एक मंथ ही बोलो, वैसे एक तो कम ही टाइम रह गया। लेकिन अभी ये एक ऐसा टाइम है कि इसमें जो बच्चा जितने स्मार्ट वर्क से जितनी अच्छी मेहनत कर देगा तो उसको चाहे उसने पहले भी ना पढ़ा हो तो काम लगभग चल ही जाएगा। लेकिन ये डिपेंड करेगा कि प्रीवियस नॉलेज आपकी कैसी है। हर एक बच्चे के लिए सुटेबल नहीं है। किसी बच्चे को कॉम्प्रिहेंसिव बैच चाहिए था तो उन्होंने पहले से ले लिया है। ठीक है, कुछ बच्चों की रिक्वेस्ट थी इसीलिए मैं ये स्टार्ट कर रहा हूँ।
इस बैच में मोस्टली मैं थोड़ा फोकस ज़्यादा ये करूँगा, Index reading पे ज़्यादा फोकस करेंगे हम, ठीक है, क्योंकि Index reading से आप काफ़ी अच्छे तरीके से एग्ज़ाम को निकाल सकते हो कीवर्ड्स की हेल्प से। वही हम अच्छे से रीड करेंगे, भाई इसका चैप्टर का नाम क्या है, आपका पार्ट का नाम क्या है, ये कीवर्ड कितनी बार आया है, कितना इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस को कैसे ढूंढना है इंडेक्स से, तो ये हम ज़्यादा इस पर फोकस करेंगे, ठीक है। टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस की भाई क्वेश्चंस कैसे टाइप के आते हैं, टाइप वन, टाइप टू, टाइप थ्री, कौन सा क्वेश्चन बहुत ईजी रहता है, कौन सा क्वेश्चन थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग रहता है, उसको पहले अटेम्प्ट नहीं करना है, क्योंकि आपको तीन घंटे में केवल पासिंग मार्क्स लेने हैं। लेकिन अगर आपने कोई गलत क्वेश्चन चूज कर लिया, उसको ढूँढने बैठ गए, आपका टाइम निकल जाएगा, मूड खराब हो जाएगा, एग्जाम आपका रह जाएगा। और सबसे बड़ी बात कि जो बेयर एक्ट हैं आपके, जो लिस्ट मैंने दे रखी है, वो तो भाई बेयर एक्ट लेके जाओ कम से कम, इतने भी क्या और कॉन्फिडेंट हो रहे हो आपकी, हम बेयर एक्ट लेके नहीं जाएंगे, पाँच छः बेयर एक्ट बहुत हमारे लिए। लास्ट ईयर में भी ऐसे ही हुआ था बच्चों के साथ, इसीलिए लास्ट ईयर में फिफ्टी टू परसेंट बच्चे केवल पास हुए थे आपके, पता नहीं फिफ्टी टू परसेंट फेल हुए थे या पास हुए थे, लेकिन फिफ्टी के अराउंड रेशियो था आपका, ठीक है। तो जितने बेयर एक्ट्स उनको लेके जाइए। Subject wise in depth analysis करेंगे हम previous year questions का। हालांकि पूरे previous year question class में डिस्कस नहीं हो पाएंगे क्योंकि हमारे पास टाइम कम है, ठीक है, ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो आपका काम चलाओ है, आपका पासिंग मार्क्स है, उस पर हम पूरा टारगेट करेंगे, ठीक है। So this batch is only for we can say कि भाई हमारा मेन पर्पज है to clear the passing marks only, ठीक है। बाकी नॉलेज पर्पज के लिए, कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी पर्पज के लिए ऑलरेडी बैचेस कंक्लूड हो चुके हैं, ट्वेंटी ट्वेल्व थर्टीन बैचेस हमने कंडक्ट कर लिए हैं और उनमें लगभग सबका कोर्स लगभग ख़त्म ही होने वाला है अभी। एक बैच का शायद तीन या चार दिसंबर को हो जाएगा, एक का आपका फाइनली अठारह पंद्रह के आसपास हो जाएगा। तो उन बैचेस का कोर्स चल रहा है टाइम से। अभी आपका थोड़ा सा आप कह सकते हो कि ब्रश अप करना पड़ेगा जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो आप इस कोर्स की हेल्प ले सकते हो अगर आपको ज़रूरत है तो, ठीक है। सो पी वाई क्यू को हम थोड़ा सा टच करेंगे कि हाँ भाई कैसे यूज कर सकते हो, कैसे किस चीज़ को, देखो हर एक सब्जेक्ट की डिफरेंट स्ट्रेटेजी है, वही आपको ज़्यादा एनालाइज करनी है जब आप इस कोर्स में आओगे, जब हम बताएंगे आपको कि इस सब्जेक्ट को कैसे डील करना है, तो पर्टिकुलरली आप उस सब्जेक्ट को वैसे डील करो। भाई इस सब्जेक्ट में केस लॉ ज़्यादा आते हैं तो केस लॉ के लिए अलग से नोटबुक देंगे आपको कि भाई ये ये केस लॉ याद करने हैं, ये ये केस के नाम है, ठीक है। कुछ सब्जेक्ट ऐसे ही खाली बेयर एक्ट से हो जाएंगे आपके, ठीक है। कुछ सब्जेक्ट्स में खाली पी वाई क्यू ही कर लोगे आप तो मोर देन सफिशिएंट है। कुछ सब्जेक्ट्स में मैं बोलूँगा कि भाई इससे तो बच के निकल लो आप, ज़्यादा इस पर टाइम इन्वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि वो वेस्टेज ऑफ टाइम आप कह सकते हो कि उसमें इनपुट आपको ज़्यादा देना पड़ेगा, इतना आउटपुट नहीं आएगा आपका, ठीक है। तो ये सब चीज़ें एनालिसिस करेंगे हम जो आपके लास्ट के फोर वीक रह गए हैं अभी।
कुछ बार ऐसा होता है कि ज़रूरी नहीं है कि नॉलेज के बेस पे ही आप आंसर ले पाते हो, कई बार एलिमिनेशन टेक्निक्स को यूज करके भी आप एक करेक्ट आंसर तक पहुंच सकते हो, वो भी हम डिस्कस करेंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि आप देखोगे जो 19 टॉपिक्स हैं उनका सिलेबस कुछ इस तरीके से डिजाइन है, लगभग लॉ के सारे ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स कवर करे हुए हैं, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका ये सिलेबस किसी दूसरे एग्जाम की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसके साथ भी ओवरलैप कर रहा होगा, या फिर अगर आप नहीं प्रिपेयर कर रहे हो तो लेकिन इतना तो श्योर है कि आप लिटिगेशन में as an advocate old school advocacy करोगे, वकालत करोगे, तो उसके अंदर भी आपको यही नॉलेज काम आनी है, ठीक है। तो अपना एक स्ट्रॉन्ग एरिया जो भी आपका है, हर एक वकील का एक फेवरेट एरिया होता है कि मोटर व्हीकल है, टॉर्ट्स के केसेस हैं, कंज्यूमर के केसेस हैं, आपके क्रिमिनल केसेस हैं, क्रिमिनल केसेस में भी डिफ्रेंशिएशन है, फैमिली केसेस आप लेते हो, आप प्रॉपर्टी के केसेस लेते हो, तो हर एक वकील का डिफरेंट होता है और हर एक अपनी फील्ड में शातिर खिलाड़ी होना चाहिए, ठीक है। आपका ये काम नहीं होता कि आपको नॉलेज सब में है, लेकिन कोई एक फील्ड आप ऐसी पकड़ लो जिसमें आपसे बढ़िया कोई नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये अगर आप करोगे तो इस केस के रिगार्डिंग बस आपका ही नाम गूंजना चाहिए, ठीक है। तो अपना एक अच्छा सा एक इंटरेस्टेड डोमेन एरिया सेलेक्ट करो आप, उसके अंदर आप नॉलेज इंक्रीज कर सकते हो लिटिगेशन पर्पज के लिए। तो ये कोर्स कहीं ना कहीं आपको वो भी उसमें भी हेल्प करेगा, ठीक है। सो, अगर हम देखें तो बेयर एक्ट की हेल्प से आप आराम से इस रेंज में थोड़ा सा कम कर सकते हो, आप 67, 68, थोड़ा सा ज़्यादा भी हो सकता है, प्लस फाइव प्लस थ्री हो सकता है, माइनस थ्री हो सकता है, लेकिन इस रेंज में आपके हमेशा क्वेश्चंस आप बेयर एक्ट की हेल्प से कर सकते हो। बस दिक्कत यह है कि इसमें से कुछ क्वेश्चन जो टाइप वन क्वेश्चन है वो ईजी क्वेश्चन है, वो लगभग thirty eight, forty two, forty five मिलेंगे आपको। एंड जो टाइप टू जो थोड़े से बेयर एक्ट में ढूंढना थोड़ा सा हार्ड होता है, उनके लिए प्रैक्टिस ज़्यादा चाहिए, उसमें आपको ज़्यादा परेशानी आती है। और AIBE 18 17 में ऐसे ही क्वेश्चंस की संख्या हम कह सकते हैं ज़्यादा थी, वेटेज ज़्यादा थी, इसीलिए बच्चों को टाइम ज़्यादा लगा आंसर ढूंढने में, इसीलिए उनका एग्जाम रह गया, ठीक है। तो अब देखना यह है कि एग्जामिनर टाइप टू के क्वेश्चन ज़्यादा पूछता है या टाइप वन के ज़्यादा पूछता है। अगर ये पूछेगा पेपर का लेवल ईजी हो जाएगा आपको, लेकिन theoretical question, case law based question, case law based question तो हंड्रेड में से भी पाँच छः सात बस, इससे ज़्यादा तो आते ही नहीं है। ये भी मैंने बहुत ज़्यादा बोल दिया, इनमें से भी दो तीन तो आपको पी वाई क्यू के मिल जाएंगे, ठीक है। तो यही सब हम डिस्कस करेंगे कि किस सब्जेक्ट में केस लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, किस में नहीं है। जो भी आपको पी वाई क्यू में केस लॉ कराए वो सारे याद करने, और कुछ तो ऐसे हैं जो आपको नींद में उठा के पूछ लें तो आपको नाम पता होना चाहिए, कुछ तो इतने इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो वही सब हम डिस्कस करेंगे इसके अंदर। स्पेशली डिजाइन किया गया है मास्टर स्ट्रोक बैच में, लास्ट ईयर भी आया था मेरा, एंड, uh, जितने भी मैं कोर्सेज होते हैं लास्ट में एक crash course करवाता हूँ, ठीक है। तो ये crash course टाइप है, जिन बच्चों को शुरुआत में किसी भी वजह से वो ज्वाइन नहीं कर पाए थे, टाइम की कमी की वजह से, जो भी रीज़न रह गया हो, उन बच्चों के लिए लास्ट अपॉर्चुनिटी आप कह सकते हो।
How to attempt a paper smartly. मैं देखो जितनी बात हमने ऊपर पढ़ी है इन सब बातों का जब तक एफिशिएंट वैल्यू नहीं रहेगी, जब तक आपको पेपर अटेम्प्ट करना नहीं आता है। तो इस कोर्स में सबसे बढ़िया लेक्चर मैं जो मानता हूँ कि भाई पेपर को अटेम्प्ट कैसे करना है, वो मैं ज़रूर, ये तो मैं जो अपने कॉम्प्रहेंसिव स्टडी है उनमें पहले दिन ही बताता हूँ, लेकिन आपको ये लास्ट में बताएंगे एग्जाम के जस्ट एक दो दिन पहले, वरना आप भूल जाओगे, ठीक है। तो पेपर को अटेम्प्ट करने का भी एक स्टाइल होता है, पैटर्न होता है, कैसे तीन घंटों को आपको अच्छे से यूटिलाइज करना है, किस क्वेश्चन को पहले करना है, किस क्वेश्चन को छोड़ना है, कौन सा क्वेश्चन ईजी दिख रहा है लेकिन वो ईजी है नहीं, ठीक है। कुछ ऐसे क्वेश्चन भी होते हैं जो ट्रैपिंग क्वेश्चन होते हैं, केवल आपको फंसाने के लिए, जाल में फंसाने के लिए, उसमें केवल आपका टाइम कंज्यूम होता है बिना बात का। तो knowledge is important, practice is important, but it is also important you have to analyse कि भाई कौन सा क्वेश्चन मेरे लिए अभी करने लायक है, कौन सा क्वेश्चन मैं बाद में करूंगा, ठीक है। तो यही सब हम इस कोर्स में डिस्कस करेंगे। ये मैंने हाईलाइट आपको बता दी है मास्टर स्ट्रोक बैच के फीचर्स। अगर आप बैच ज्वाइन करना चाहते हो तो मोस्ट welcome, आपको ये बेस्ट ऑफ लक मैं आपको जस्ट एग्जाम से एक दो दिन पहले ही बोलूँगा, इक्कीस दिसंबर को लगभग बोलूँगा, इक्कीस या बीस को। एंड अगर जो लोग शायद नहीं जुड़ पा रहे हैं तो उनको मैं आज ही बोल देता हूँ, best of luck for your AIBE 19 journey. सभी का एग्ज़ाम क्लियर हो जाए, आप सबका जो भी आपने मेहनत करी उसको आपको फल सबको मिल जाए, ठीक है। एक बार हम देख लेते हैं कि कोर्स में ज्वाइन करने के लिए क्या-क्या इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए होंगी। क्लास स्टार्ट हो रही है आपकी twenty fifth of November twenty twenty four, Monday है उस दिन। इवनिंग का बैच है। मैंने अपने whatsApp चैनल पे भी एक वोटिंग करवाया था एंड यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में भी एक वोटिंग करी थी। मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स ने यही स्लॉट चूज किया है। एंड कुछ स्टूडेंट्स से मेरी पर्सनली बात हुई गई है whatsApp पे, तो उन्होंने भी बोला है ठीक है सर, हमारे लिए कंफर्टेबल है, हम कर सकते हैं। सर्दियों का टाइम वैसे है, लगभग अभी इस टाइम में आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आनी चाहिए। मोस्टली छः बजे तक आप सब लोग घर आ ही जाते हो, ठीक है। रात को मेरे वैसे दोनों स्लॉट बुक हैं तो मैं चाह के भी नहीं ले सकता, तो ग्यारह सवा ग्यारह साढ़े ग्यारह तक तो मैं बुकड ही हूँ, तो फिर यही स्लॉट मेरे लिए खाली है। एक स्लॉट मॉर्निंग में खाली था, लेकिन मॉर्निंग में बच्चे एक दो ही बच्चे हैं जो इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, ज़्यादा बच्चे नहीं हैं, ठीक है। तो ये स्लॉट हम चूज़ करेंगे। क्लासेस पर वीक फाइव क्लासेस तो होंगी ही होंगी। अगर मुझे लगेगा थोड़ा सा और एक्स्ट्रा एफर्ट मारना है तो एक क्लास एक्स्ट्रा भी हम ले सकते हैं, ठीक है, लेकिन पाँच तो होनी होनी है। Mode of classes live online classes रहेंगी, गूगल मीट ऐप के थ्रू क्लासेस होती हैं मेरी जितनी भी मैं करवाता हूँ। Duration of the course around approx four week का कोर्स है आपका। Language English plus Hindi medium रहेगा, क्वेश्चंस आपको दोनों लैंग्वेज में मिलेंगे, एक्सप्लेनेशन भी आपको बाईलिंगुअल मिल जाएगी, ठीक है, तो परेशानी नहीं आने वाली है। किसी बच्चे को अगर दिक्कत आती है कि सर बिल्कुल ही मुझे हिंदी में बताओ तो हिंदी में बता देंगे, किसी को दिक्कत आ रही है बिल्कुल इंग्लिश में बताओ तो इंग्लिश में बता देंगे, वरना थोड़ा सा बाईलिंगुअल ही कोर्स आएगा जैसे मैं अभी आपसे बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसे ही जैसे अभी आप प्रेजेंटेशन देख रहे हो ऐसे ही क्लास में आपको समझाया जाएगा विद पेन पेन टैबलेट जो भी है। फ़ी आपकी वन फोर डबल नाइन है, जो आपका नॉर्मल बैच होता है उसकी फ़ी होती है टू ट्रिपल नाइन, लेकिन यहाँ पे जस्ट हाफ हम कर रहे हैं, crash course कर रहे हैं, तो ये आपकी फ़ीस है। तो one four double nine is the fee of the batch.
How to enroll in the course, तो सिंपली आप चाहो तो इस पर भी आप जस्ट पेमेंट कर सकते हो, जैसा आपको अभी स्क्रीन पे दिख ही रहा होगा। एंड पेमेंट के बाद आप स्क्रीनशॉट शेयर कर सकते हो, ये मेरा नंबर है। वरना आप एक और तरीका है, इस नंबर को आप सेव कीजिए, whatsApp कीजिए, हाय आपका पूरा नाम, your full name, interested in the AIBE 19 master stroke batch, इतना आपको लिख देना है। जैसे ही आप लिखोगे आपको एक गूगल पे क्यूआर कोड और एक कोर्स कैटलॉग शेयर कर दिया जाएगा। उसके बाद आप उस पर पेमेंट कर दीजिए एंड उसका स्क्रीनशॉट शेयर कर दीजिए, आपको whatsApp जो आपका बैच का ग्रुप है उसमें ऐड कर लिया जाएगा। सिंपल सा प्रोसीजर है एनरोल करने का। अभी भी आपको कोई डाउट है, if still you have any doubt regarding this batch या कोई भी AIBE से रिलेटेड कोई भी आपका डाउट है, तो you can mention your doubt in the comment section of the YouTube, ठीक है। अगर आप पब्लिकली नहीं पूछना चाहते हैं तो you can WhatsApp on this number 9350145947। This is not a calling number, ठीक है। आप whatsApp कीजिए, विद इन 24 आवर्स आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, देश का ख्याल रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। जय हिंद।